हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे इस दिवाली पे बहुत ही नए तरीके की नाश्ते की रेसिपी। ये नाश्ता हम बनाएँगे गेहूँ के आटे से, तो ये बहुत ही ज़्यादा खस्ता और टेस्टी और डिलीशियस भी है दोस्तों। इसमें आपको समोसा कचौड़ी का भी स्वाद मिलेगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है दोस्तों। घर के हमने सामान का इस्तेमाल किया हुआ है और गेहूँ के आटे से बनाया हुआ है तो हेल्दी भी है और ईजिली हर सामान आपके घर में अवेलेबल होगा। तो देखिए दोस्तों, चलिए बनाते हैं इस
तो चलिए दोस्तों बनाते हैं। इसके लिए हम लेंगे पहले एक कटोरी मैदा और डेढ़ कटोरी हम लेंगे गेहूँ का आटा। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच अजवाइन, इसे क्रश करके डालेंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक। तो नमक एक चौथाई चम्मच डाला है और हमने इसमें डाला है दो चम्मच तेल। तो और इसे अच्छे से हम मैन देंगे और दोनों हाथों की मदद से इसे मसल मसल के अच्छे से इसे हम मिक्स करेंगे ताकि बहुत ही बढ़िया इसका मैन हो, तभी जाके हमारा जो बनेगा समोसा ना वो बहुत ज़्यादा खस्ता बनेंगे। इस तरीके से बिल्कुल हमें आटा चाहिए इसका। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका डो लगाएँगे तो डो थोड़ा टाइट ही लगाएँगे, तो एक साथ बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। तो चलिए इसका डो लगा लेते हैं। तो दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी पसंद है तो प्लीज़ दोस्तों लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा। तो चलिए आटे को हमने रेस्ट करने के लिए रख दी है। दो आलू को हमने उबाल कर मैश कर लिया हुआ है। अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डाला है, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच चाट मसाला, नमक स्वाद के अनुसार थोड़ी सी धनिया की पत्ती डाली है और इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। तो इसे मिक्स कर लेते हैं और चलिए अगली तैयारी करते हैं। एक कटोरी में हम लेंगे दो चम्मच देसी घी। तो घी ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए, थोड़ा मेल्ट होना चाहिए। तो ये अभी पिघल जाएगा। तो इसमें से हम दो चम्मच घी ले लेंगे और इसमें हम डालेंगे दो चम्मच मैदा और इसे अच्छे से फेंट कर इसका पेस्ट बनाएँगे। तो जब तक फेंटना है तब तक ये क्रीमी टाइप का नहीं हो जाए तब तक हमें इसे अच्छे से फेंटना है। तो देखिए दोस्तों बहुत ही ज़्यादा ये क्रीमी हो जाता है और फ्लफी भी हो जाता है। तो चलिए वो तैयार हो गया है। चलिए हम आटे का लोई बना लेते हैं। तो जिस तरीके से रोटी बनाते हैं उतने ही बड़ा बड़ा हमें लोई बनाना है, इतना आटा में जितना लोई हो। तो हमने लोई बना लिया हुआ है। चलिए इसकी रोटी बेल लेते हैं। जितना लोई है सारे रोटी बेल लेंगे हम। चकला पर थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे और इसे हम बेल लेंगे, सारे रोटी को बेल लेंगे। तो चलिए बेल लेते हैं। इस तरीके से हमने सारे रोटी बेल कर तैयार कर लिए हुए हैं। तो टोटल हमने दस रोटी बेली है। तो चलिए इस पर हम लगाएँगे इस पेस्ट को और अच्छे से रोटी के ऊपर फैला देंगे। इसके ऊपर से दूसरी रोटी रखेंगे और फिर इसे फैला देंगे। इसी तरीके से हम सारे रोटी को रखते जाएँगे और फैलाते जाएँगे। तो आप देख सकते हैं यही प्रोसेस करना है पूरे रोटी के साथ। देखिए दोस्तों, इस तरीके से फैला लेंगे और लास्ट में हम ऊपर से थोड़ा सा मैदा स्प्रिंकल करेंगे। ऊपर हमें ये पेस्ट नहीं लगाना है और इसे हम बड़ा सा रोटी बेलेंगे। तो ओवल शेप में बेलना है हमें तो चलिए इसे बेल लेते हैं। तो हम बहुत बड़ी सी रोटी बेलेंगे इसकी, क्योंकि दस रोटी को हमने इस पर रखा है तो रोटी बड़ा ही होगा। तो जितना कैमरे में कैप्चर हुआ है उतना हमने आपको दिखाया है तो आप भी बेल लीजिएगा जितना बड़ा हो। तो चलिए इसे बेल लेते हैं और उसके बाद आपको दिखाएँगे, देखिए कितना बड़ा रोटी हमने बेला है। और बाकी का जो हमारे पास बचा है पेस्ट, वो पूरे रोटी में हम इसे अच्छे से डॉट डॉट करके फैला देंगे और अच्छे से पूरे रोटी में हम मिक्स इसे मिला देंगे तरीके से। और इसे हम इधर से फोल्ड करते जाएँगे तो टाइटली हमें फोल्ड करना है इसे। देखिए इस तरीके से फोल्ड करेंगे, बहुत अच्छा टाइट फोल्ड करना है। और चलिए अब इसे काट लेते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से चाकू को हम आरी की तरह चलाते हुए काटेंगे, दबाकर एक बार में नहीं काटना है, नहीं तो इसका लेयर नहीं बनेगा। तो चाकू को इस तरीके से हमें काटना है। एक से डेढ़ इंची की दूरी पर हमने काटा है। देखिए इसका लेयर साफ साफ दिख रहा है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे हम रखेंगे और कोई प्लेट हो और या आप अपने हाथ से इस तरीके से इसे दबा दबा कर ही इसे हम फैलाएंगे, बेलन नहीं चलाना है बिल्कुल भी। ये देखिए इस तरीके से फैलाएंगे, हाथ से इजीली फैल जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। और इस तरीके से देखिए लेयर दिख रहे हैं, जो ज़्यादा लेयर जिस तरफ दिख रहे हैं उस तरफ हमें उसे नीचे रखेंगे। दूसरे भी इस तरीके से बना लेते हैं। देखिए इस तरीके से इसे भी बना लेते हैं, अच्छे से फैला लेते हैं। देखिए और चलिए अब हम इसमें रखेंगे स्टफिंग को। तो स्टफिंग को बहुत ज़्यादा हमें नहीं भरना है, इसे अच्छे से सेट करके रखेंगे और उसके ऊपर से इसे भी रख देते हैं और अच्छे से दबा लेंगे इसे, देख सकते हैं इस तरीके से। और उसके बाद जिस तरीके से हम पड़कियाँ बनाते हैं ना गुजिया, उस तरीके से इसे हम मोड़ते जाएंगे। देखने में लुक इसका बहुत ही बढ़िया आता है दोस्तों और खाने में बहुत ही ज़्यादा खस्ता लगता है। बाज़ार का समोसा भूल जाएंगे जब इस तरीके से ये नाश्ता बनाएंगे। तो इस तरीके से हम सारे बनाकर तैयार कर लेंगे। चलिए अब इसे हम फ्राई करेंगे। तो तेल हमारा ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, नॉर्मल गर्म होना चाहिए। तो देख सकते हैं ना अभी थोड़े थोड़े बबल आ रहे हैं। तो मीडियम टू लो फ्लेम पे ही इसे हमें फ्राई करना है ताकि लेयर इसके खुल के आएंगे और ये खस्ता बनेंगे।
देख सकते हैं। और उलटते पुलटते हुए अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक इसे हमने फ्राई किया हुआ है। तो चलिए ये फ्राई हो चुके हैं, अब हम इसे निकाल लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है। और उसके बाद हम आपको दिखाएंगे कि कैसा बना है ये। तो देखिए दोस्तों कितना बढ़िया लेयर वाला बना है, तो आप देख सकते हैं इसे। और देखिए कितना खस्ता बना है ये, अभी गर्म है दोस्तों, ये देखिए। तो एंजॉय करिए दोस्तों, धन्यवाद।